हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। इस वीडियो में हम एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो नॉन Cumulative Preference Shares को लेकर है। इस प्रकार के शेयर होल्डर्स को कंपनी क्या करती है, डिविडेंड का एक फिक्स्ड अमाउंट पे करती है प्रॉफिट्स में से। प्रॉफिट होते हैं डिविडेंड मिलता है, प्रॉफिट नहीं होता तो डिविडेंड नहीं मिलता। ये डिविडेंड इनको हर साल पे कर दिया ही जाता है, इनको डिविडेंड हर साल पे किया जाता है। मान लीजिए किसी साल कंपनी ने इनको डिविडेंड पे नहीं किया, कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं थे और कंपनी ने इस प्रकार के शेयर होल्डर्स को डिविडेंड अगर पे नहीं किया, तो कंपनी अगले साल, अगले साल सिर्फ कंपनी अगले साल का ही डिविडेंड पे करेगी, पीछे वाले साल का डिविडेंड ये लोग क्लेम नहीं कर सकते। जबकि पीछे वाले टॉपिक के अंदर Cumulative Preference Share के टॉपिक के अंदर हमने क्या सीखा था कि मान लीजिए कंपनी ने पहले साल इनको डिविडेंड पे नहीं किया, टेन परसेंट देना था, कंपनी ने नहीं दिया। दूसरे साल भी कंपनी इनको डिविडेंड पे नहीं कर पाई। तीसरे साल जब कंपनी इनको टेन परसेंट का डिविडेंड पे करेगी तो कंपनी इनको पीछे वाले दो ईयर्स का भी डिविडेंड पे करेगी। मतलब तीसरे साल कंपनी इनको टोटल थर्टी परसेंट डिविडेंड pay कर देगी। इस साल का तो हो ही गया, पीछे वाले दो ईयर्स का डिविडेंड मिक्स करके कंपनी इनको थर्टी परसेंट डिविडेंड पे कर देगी। Cumulative Preference Shares के according cumulative preference share holders को पीछे वाले डिविडेंड को क्लेम करने का राइट होता है, पर यह राइट इनको नहीं मिलता। मतलब मेरे कहने का क्या है, अगर किसी ईयर कंपनी इनको डिविडेंड पे नहीं कर पाती तो कंपनी अगले साल सिर्फ अगले साल का ही डिविडेंड पे करेगी, पीछे वाले ईयर्स का डिविडेंड कंपनी नहीं पे करेगी। मतलब ये पीछे वाले ईयर्स के डिविडेंड को क्लेम नहीं कर सकते, जबकि ये पीछे वाले ईयर्स के डिविडेंड को क्लेम कर सकते हैं।